नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED एग्जाम 2021 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 19 दिसंबर 2021 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग न्यूज। pnp लेटेस्ट अपडेट को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फेल छात्रों के लिए बड़ी अपडेट है उसको देखेंगे। UPTET परीक्षा की तारीख और CTET 2021 ADMIT CARD. जी हाँ दोस्तों, दोनों अपडेट को देखेंगे। फिलहाल आपको बता दें जो हमारा ctet का पेपर है वो 20 दिसंबर से फिर से शुरू हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, जो ctet की तरफ से ऑफिशियल नोटिस आई थी उसमें यहाँ पर बात बिल्कुल क्लियर लिखी गई है। जो दोस्तों पेपर हमारा सोमवार 20 दिसंबर से शुरू होगा वो शेड्यूल के हिसाब से ही स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे जो हमारी डेट शीट है, पहले इसको हटाते हैं, यहाँ पर डेट, डेट अलग रहेगी ना। तो आपको बता दें अगर द्वितीय सेमेस्टर छात्रों को प्रमोट नहीं किया जाता, मतलब जिन बच्चों की बैक लगी थी, जिन बच्चों का बैक पेपर हुआ, जो बच्चे पास हो गए जिनकी संख्या लगभग तेईस हजार है, ठीक है, तो उन बच्चों को दोस्तों थर्ड सेमेस्टर का पेपर देना पड़ सकता है अगर प्रमोट कैंसिल होता है तो। तो ये सारे दोस्तों विषय आप देख लीजिए कौन कौन से विषय हैं। शैक्षिक मूल्यांकन, समावेशी शिक्षा, विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन, हिंदी, संस्कृत या उर्दू, कंप्यूटर। उसके बाद दोस्तों जब अगर आपको प्रमोट कर दिया जाएगा तो चतुर्थ सेमेस्टर में दोस्तों कौन कौन से विषय इसको भी देख लेते हैं। आरंभिक स्तर पर भाषा एवं गणित के पठन लेखन क्षमता का विकास, शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन, विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन हो गया दोस्तों। उसके बाद आपका आएगा हिंदी, अंग्रेजी, शांति शिक्षा एवं सतत विकास। ये दोस्तों आठ विषय हैं। तो यहाँ पर भी परीक्षा की तारीख दोस्तों बदली हुई नजर आएगी, ठीक है। अब दोस्तों कुल मिला के अब यही नजर आ रहा है कि भैया अब आपका जो पेपर है 2022 में ही जाएगा। 19 तारीख आज हमारी हो गई है, स्क्रूटनी का रिजल्ट अभी तक आया नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों हमारा DELED scrutiny का रिजल्ट प्रथम, द्वितीय, तृतीय सेमेस्टर का घोषित किया जाएगा। उसके बाद हो सकता है कि जितने बच्चे पास हों, देखिए प्रमोट को लेकर अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है। अगर आप दोस्तों ऐसी कंफ्यूजन में कि आपको प्रमोट किया जा रहा है तो ये बिल्कुल गलत है, आपको बता दें। अगर आप धरना नहीं देंगे या दोस्तों आप संघर्ष नहीं करेंगे तो मान के चलिए कि आपको भैया ये थर्ड सेमेस्टर वाली जो डेट शीट है इसको लिख लीजिएगा, ऐसे ही दोस्तों सीरियल लगेगा, इसी हिसाब से मतलब आपका पेपर कराया जाएगा। तो जो हमारे नए सचिव हैं वो तो भैया लग रहा है कि आपका थर्ड का पेपर करा कर मानेंगे, ठीक है ना। तो ये दोस्तों डेट शीट जरा देख लीजिए। काफी बच्चे संघर्ष नहीं करना चाहते, सोचते हैं कि भैया हम ऐसे ही प्रमोट हो जाएंगे। तो ये वाले जो सचिव है ना, इनसे ज्यादा उम्मीद हम नहीं कर सकते। पहले हम आपको क्लियर कर रहे हैं, नहीं तो आपका पेपर खराब होगा, ज्यादा नुकसान होगा आपका। तो थर्ड की दोस्तों तैयारी आपको ये आठ विषय पढ़ने पड़ेंगे, उसके बाद फोर्थ के ये आठ विषय ये प्रमोट कर देंगे आप लोगों को। तो दोस्तों आप चतुर्थ सेमेस्टर का पेपर देंगे, नहीं करेंगे तो पहले आपको थर्ड का पेपर देना पड़ेगा, उसके बाद चतुर्थ सेमेस्टर का। एक बात और, जितने बच्चों के सेकंड सेमेस्टर में फिर से बैक लग गई, चाहे किसी भी कारण से, गलती से, जैसे भी, उनको तो भैया क्लियर है कि उनका थर्ड का ही पेपर होगा। उनके पास अंतिम विकल्प था दोस्तों स्कूटनी का रिजल्ट, उसी का इंतजार किया जा रहा है, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों बता दें, कोरोना एक बार तेजी से फिर से बढ़ रहा है। 24 घंटे में यूएसए में पचासी हजार से ज्यादा नए मामले, इंडिया में हमारे दस हजार से कम मामले, जो कि अभी ठीक ठाक खबर है। लेकिन मान के चलिएगा अगले दो तीन महीने में आपको कोरोना तेजी से देखने को मिल सकता है। तो तैयारी पूरी होनी चाहिए, नहीं तो दोस्त उधर भी DELED का हमारा पेपर डिले हो सकता है। आपको बता दें, जो बच्चों की बैक लग जाती है उनको फिर प्रमोट नहीं किया जाता, ठीक है। तो ये जो सचिव है इनसे तो बिल्कुल आप उम्मीद करिएगा ही मत। अब दोस्तों उम्मीद हमें है कि हमारा UPTET का पेपर हो। तो अभी तक दोस्तों यही अपडेट आ रही है कि टेट का जो पेपर है वो तेईस जनवरी को हो सकता है, लेकिन दोस्तों उस दिन कुछ और भी पेपर पड़ रहे हैं, ठीक है। जब तक सरकार अंतिम मोहर नहीं लगाती परीक्षा की तारीख पर, तब तक दोस्तों हमारा पेपर नहीं हो सकता। ये भी दोस्तों बड़ी अपडेट है कि जल्द होनी है तीस हजार पदों पर भर्तियां। तो ये दोस्तों अपडेट काफी दिन से आ रही है, लेकिन एक अपडेट में एक सच्चाई आई। कम से कम दोस्तों उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग समूह ग के विभिन्न पदों पर करीब तीस हजार पदों पर भर्तियां करने जा रहा है। एएनएम के नौ हजार दो सौ बारह पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला जा चुका है। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट थी कि कम से कम यहाँ पर वैकेंसी का विज्ञापन आ चुका है और जो शुरू हो रही है, ठीक है। तो यहाँ अच्छी खबर देखने को मिली, लेकिन आपको बता दें लेखपाल के भी दो सौ सात हजार आठ सौ बयासी पदों पर भर्ती के लिए जल्द विज्ञापन निकालने की तैयारी है। तो बच्चे इंतजार इसका साल भर से कर रहे हैं कि कब आएगी वैकेंसी लेखपाल की। तो अगर आपको दोस्तों DELED में नौकरी देर से मिल रही है तो फिलहाल आप यहाँ ट्राई करिएगा, क्योंकि नई भर्ती की उम्मीद तो अब 2019 बैच के लिए ना के बराबर होती जा रही है। अब 2019 बैच के सामने दोस्तों कौन कौन सी चुनौतियां हैं। पहले दोस्तों हमें चतुर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट घोषित कराना है, उसके बाद जिन बच्चों की बैक लगेगी, देखिए बिल्कुल हम सही बात आपको बता रहे हैं, जेन्युइन बातें, हवा में बातें नहीं हो रही हैं। उसके बाद आपको पता है कि एक महीना दोस्तों स्कूटनी के लिए आवेदन की प्रक्रिया चलेगी, उसके बाद उसका रिजल्ट आएगा। क्योंकि चतुर्थ का रिजल्ट आते ही ऐसा नहीं कि थर्ड का रिजल्ट घोषित कर देंगे, प्रमोट वाला फ़र्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट आ जाएगा। पहले दोस्तों हमारा जो रिजल्ट आया था प्रमोट का वो ऑनलाइन जारी किया गया था, इसलिए तुरंत आ गया। सचिव जी ने बोला था कि हम ऑफलाइन करेंगे। अब बताइए ऑफलाइन रिजल्ट के लिए कितना समय लगेगा प्रिंट निकालने में? UPTET पेपर में डिले क्यों हो रहा है? आपको पता है पेपर ऑफलाइन है, अब समय लगेगा ना प्रिंट निकालने में, इतने बीस लाख से ज्यादा बच्चों के लिए पेपर तैयार करना है। तो ये दोस्तों पूरा मामला है। देखते हैं जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आपके सामने लाते रहेंगे। फिलहाल आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा। CTET ADMIT CARD को लेकर जो अपडेट होगी, UPTET परीक्षा की तारीख को लेकर या DELED बैक पेपर परीक्षा की तारीख, सारी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। एक और दोस्तों बड़ी बात बता दें, भर्ती परीक्षाओं में धांधली रोकने के लिए अब बड़े शहरों में ही परीक्षाओं के केंद्र बनेंगे। तो मतलब जो बच्चे छोटे शहर में रहते हैं तो मतलब इनका यही है कि भैया ये मानना है कि जहाँ छोटे शहर है वहाँ नकल ज़्यादा होती है। सच्चाई दोस्तों बिल्कुल अलग है, आपको पता है कि नकल कहाँ पर ज़्यादा होती है कहाँ पर नहीं होती है, ठीक है। तो ये दोस्तों बड़ी अपडेट थी।
एक बात और आपको बता दें कि आँखों की पुतलियों की स्कैनिंग होगी। जी हाँ दोस्तों, कुछ बदलाव किया जा रहा है कि यूपी में टेट का पर्चा आउट होने के बाद आयोग और अधिक सतर्कता बरत रहा है। आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार का कहना है कि मुन्ना भाइयों को रोकने के लिए अंगूठे का निशान, आँखों के पुतलियों की स्कैनिंग की व्यवस्था कराई जा रही है। प्रश्न पत्र लीक या आउट ना होने पाए इसके लिए और अधिक पुख्ता इंतज़ाम कराए जा रहे हैं। तो दोस्त, ये बड़ी बात है और एजेंसियों का चयन, पर्चा बनवाने और इसे कोषागार में रखने और इसकी गोपनीयता बनाए रखने पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। तो दोस्त, ये पूरा मामला है। एक और दोस्त बड़ी अपडेट निकल कर आई। हेलीपैड देखने गए दो शिक्षक गिरफ़्तार हो जाते हैं। तो आप लोग बड़े उत्सुक होते होंगे यार कि हमारे यहाँ कोई मंत्री जी आ रहे हैं, नेताजी आ रहे हैं। तो जरा ध्यान रखिएगा कि पीएम के आने से पहले ही रोजा में सभा स्थल से कुछ दूरी पर बनाए गए हेलीपैड को बिना वजह देखने जाना दो शिक्षकों को महँगा पड़ गया। वहाँ पर तैनात कमांडो ने दोनों को गिरफ़्तार कर लिया। ठीक है तो आप जरा ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगली अपडेट। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों ने किया प्रदर्शन, पुलिस ने खदेड़ दिया। लखनऊ से अपडेट है। आपके सीनियर छात्र हैं, इसलिए दोस्तों अपडेट हम आपको बताते हैं ताकि आपके साथ भी ये चीज़ें कल को अप्लाई होंगी तो आपको पता होना चाहिए कि हमें क्या करना है, क्या नहीं करना। परिषदीय विद्यालयों में नियुक्ति की मांग को लेकर उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती। अभ्यर्थियों का प्रदर्शन रोज़ाना जारी है। बड़ी संख्या में शनिवार को अभ्यर्थियों ने डालीबाग स्थित बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार सतीश चंद्र द्विवेदी के आवास का घेराव किया। पुलिसकर्मियों ने बल प्रयोग करते हुए अभ्यर्थियों को वहाँ से खदेड़ दिया। कुछ को हिरासत में लिया और बस में भरकर इको गार्डन स्थित धरना स्थल भेज दिया। वहीं कुछ अभ्यर्थी बीजेपी कार्यालय भी पहुँचे, उन्हें भी पुलिस ने इको गार्डन भेज दिया। अभ्यर्थियों का कहना है कि उनहत्तर हज़ार भर्ती प्रक्रिया में बाईस हज़ार सीटें और जोड़ी जाए और उन्हें भरा जाए। बाईस हज़ार सीटें दोस्तों खाली है, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की। अगर वहाँ पर भी बीएड के छात्रों को मौका मिलता है तो ये बाईस हज़ार सीटें खाली न रहती। तो कुल मिला के दोस्तों एक बात समझ लीजिए कि अगर बीएड को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर कर दिया गया तो आप लोग सुपर टेट की परीक्षा सिर्फ़ पास कर कर नौकरी पा जाएँगे, ठीक है? नब्बे सत्तानवे नंबर लाकर पास नौकरी मिलेगी, याद रखिए। फिर आपको नब्बे से इक्यानवे नंबर नहीं लाना, सत्तानवे से अट्ठानवे, सिर्फ़ नब्बे नंबर ले आइए। आरक्षित वर्ग के छात्र है OBC S C S T physical handicap, आपको नौकरी पक्की है। इसका दोस्तों जीता जागता सबूत है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती प्लस अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती। अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में बाईस हज़ार सीटें खाली इसीलिए हैं क्योंकि वहाँ पर बीएड को मौका नहीं मिला। ठीक है, बीएड को वहाँ पर मौका नहीं दिया गया। उनहत्तर हज़ार में सीटें इसलिए भर गई क्योंकि यहाँ पर बीएड आ गया। अगर बीएड ना आता तो भी दोस्तों आपको बता दें DELED छात्रों से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सीटें फुल ना हो पाती, क्योंकि उतने बच्चे पास ही नहीं हो पाए थे। तो मामला आप समझ रहे होंगे, इसलिए पहले कहा जाता था कि DELED कर लो, आज नहीं तो कल नौकरी मिल जाएगी। ठीक है, अब ऐसा नहीं कहा जाता क्योंकि अब बीएड को मौका दे दिया गया है।
तो दोस्तों जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल वीडियो के अंत में बस यही कि बैक पेपर परीक्षा की तारीख कब तक आ सकती है, क्या डेट शीट होगी, क्या दोस्तों 2021 बैच के नए छात्रों को मौका मिलेगा प्रथम सेमेस्टर का पेपर देने का। तो गाइस आपको बता दें, अगर बैक पेपर की डेट शीट आती भी है तो वहां पर 2021 बैच के छात्रों का पेपर तुरंत नहीं होगा कि दिसंबर में ही पेपर करा लिया जाए या जनवरी में, ठीक है। आपका जब छह महीने कंप्लीट होंगे 2021 बैच के, तभी उसके बाद आपका पेपर कराया जाएगा। अभी आप लोग जल्दबाजी मत करिए। पिछला ही दोस्तों बैच हमारा 2019 बैच काफी ज्यादा डिले होता जा रहा है। रिजल्ट की दोस्तों उम्मीद है कि जल्द से जल्द घोषित होगा चतुर्थ सेमेस्टर का, लेकिन लेट लतीफी आपको देखने को मिल रही है। तो कुल मिला के दोस्तों ये समझ के चलिए कि अब जो भी कुछ होगा जनवरी 2022 में ही होगा। उधर आचार संहिता लागू होने वाली है, नए शिक्षक भर्ती की उम्मीद न के बराबर है। अगर भर्ती आ गई तो फिर वही है कि 2019 बैच 18 बैच के जिन बच्चों ने टेट क्लियर नहीं किया सब बाहर होंगे, क्योंकि दोस्तों भर्ती आनी बड़ी बात नहीं है, टेट ही नहीं हो पाएगा पेपर। UPTET की बात हो रही तेईस जनवरी को हो सकता है, कंफर्म नहीं है। CTET का भी दोस्तों पेपर क्लियर हो ही नहीं पा रहा है। अब बताइए 16 दिसंबर और 17 दिसंबर वाला जब पेपर रोका गया, ठीक है, तो कुल मिला के आप समझ रहे हैं इस पेपर को बाद में कराया जाएगा। तो कुल मिला के दोस्तों ये समझ लीजिए 100% की लेट लतीफी हो रही है। बाकी जो भी UPTET की अपडेट आएगी, DELED बैक पेपर की आएगी, CTET ADMIT CARD की आएगी, वो अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसको लगातार चेक करिए। बाकी चतुर्थ सेमेस्टर रिजल्ट हो या DELED डेट शीट हो, उसको भी देख सकते हैं। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए stay connected, have a nice day.